सबी अधिकारी गण मित्रों आधिनी प्रधान मंत्री जी की प्रिणडा से और उन्हें जो दिशा दिया था उसी की अनिसार आधिनी मुख्य मंत्री योगी आधितिनाज जी के मारदर्शन और उनके नेतित्र में भारत का पहला राज उत्तरप्रदेश है जहां पर गंगा आत्रा का आयोजन होने जा रहा है मा गंगा गंगोत्री से निकल करके और पूरी आत्रा करते हुए 2525 किलोमीटर की यात्रा गंगा मया करती है पांच राज्यों से होकर के गंगा मया अपनी जो यात्रा करती हैं उसमें से 1140 किलो मीटर हमारे उत्तर प्रदेश पे मा गंगा बहती हैं हम लोगों के लिए सौभा की का विशे है मानी मुख्यमंत्री जी के निर्देशन में और भारत के प्रधान मंत्री जी के कुशल मार दर्शन में मानी प्रधान मंत्री जी ने जो नमाम गंगे की असुभार में किया था उनकी जो संकल्पना थी उसको मूर्त रूप देने का काम किया है आदरणी मुख्यमंत्री योगी आदितनाची जिसका प्रणाम था कि दुनिया के लोग कुम्ब में असनान करने के लिए आए उन्होंने आच्मन किया जलपान किया असनान किया और मा गंगे का पूर्णे लेकर के अपने अस्थान पर साकुशल वापस हुए पूरी दुनिया में इस बात की चर्चा हुई जिस गंगा के बारे में कहा जाता था गंगा पूर्णी है और इसलिए बानी प्रधान मंत्री जी ने बानी मुख्यमंत्री जी डोलों लोग ने वीचार किया कि एक पवित्र गंगा यात्रा होनी चाहिए और ओ गंगा यात्रा केवल मात्र गंगा यात्रा न हो बलकि गंगा मैया को अर्थ से कैसे जोड़ा जाए गंगा के तटपर निवास करने वाले गाओं का चतुर्दिक विकास कैसे हो इन सभी आयामों को मूर्त रूप देने के लिए एह गंगा यात्रा आयोजित की जा रही है गंगा यात्रा दो तरफों से चल लही है एक तो मागंगे जहां पर उत्रप्रदेश में प्रवेश करती हैं वहां से प्रथम यात्रा का सुभारम आदरी मुख्यमंत्री जी के करकमलों द्वारा होगा और उस समय हमारे उत्राखंड के मुख्यमंत्री आदरी त्रिवेंदर रावज जी भी वहां पर रहेंगे गंगा यात्रा के सुभारम के आउसर पर और हमारे भारत सरकार के मंत्री आदरी संजीव बालियान जी भी वहाँ पर उपस्तित रहेंगे और हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरी स्वतंदर देयो जी भी उस यात्रा के सुभारम के आउसर पर वहाँ पर उपस्तित रहेंगे दूसरी यात्रा का सुभारम महामहीम राजिपाल सिमेते आजंदी वेन पटेल जी के द्वारा सुभारम भोगा बलिया में दूबे छपराफे और वहाँ पर हमारे बिहार के उपमुख मंतरी आदरी सुसील मोदी जी और भारत सरकार के मंतरी आदरी डॉक्टर महेंदर नाथ पांडे जीवी वहाँ पर उपस्तित रहेंगे उत्रप्रदेश सरकार के मंतरी गण्ड भी वहाँ पर उपस्तित रहेंगे दोनों यात्राओं के उसभारम पर एय यात्रा पूरी यात्रा हमारी 1238 किलो मेटर रोट से होगी और एक सो गिदेश सो किलो म्हिंधर, लगभग 1 मिलन समापन कानपुर में 31 तारिक को होगा 27 तारिक से जो यात्रा सुभारम होने वाली है उस यात्रा के दोनों तरफ कुल 1038 ग्राम पंचायते और 21 नगरी छेतर और 27 जिलों से होकर के यात्रा जाएगी सभी आदरी हमारे मंत्री गण प्रभारी मंत्री गण और उत्रप्रदेश के सभी मंत्री गण और भारस सरकार के मंत्री गण कहीं न कहीं यात्रा में सरीखोंगे यात्रा में रहेंगे यात्रा बहुत भब्य होने वाली है यात्रा की तैयारी बहुत अच्छी है आज आदरी म मुख्यमंतरी जी का स्वागत करने के किले आदरिनी सूर्पताब साही जी से निवेधन करूगा कि आदरिनciones forgiving जी को पुष्प गुछ दे करके पढ़ते दे करके स्वागत करने कि करफा करें अदरिनी साही जी मुह कि Maybe पुण दि Syd ओप अब यात्रा में जो गाना चलने वाला है उस गाने की लांचीन के लिए आधनी मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि अनुमती प्रदान करें कि गाने की सुभारंब किया जाए अधनी मुख्यमंत्री जी से अधनी मुख्यमंत्री जे लांचीन जी से निवेदन है उसा निवेदन हैं झाल झाल कोच तक्निकी कवड़िय के करण गारा भी थोड़ी देर में बज़ेगा eersteसे पहले मैं आधरनी मुख्रूंत जी नन्रोद करूंगा साधर निवेदन करूंगा इस औसर पर अपना मारदर्शन देने की क्रपा करें अधरनी मुख्रूंत जी वर्लिभारात माता की गंगा मैया क गंगा मैया की नमामी गंगे पर्योजना की अंतरगत उत्तरप्रदेश सरकार के द्वारा आयुजेत गंगा यात्रा के लिए इस यात्रा में उप्योग में आने वाले रथों के सुभारम के लिए आयुजेत आज के इस कारिकरम में उत्तरप्रदेश सरकार में मेरे मंत्री मंडल के बरिष्ट सही होगी क्रिशी मंत्री सी सुरे प्रताप साही जी यात्रा के नोडल विभाग जव सक्ती विभाग के मंत्री डॉक्टर महिंदर सिंग जी गन्ना मंत्री सी सुरे स्राणा जी प्रेटन और संस्कर्ती मंत्री सी निलकंठ तिवाडी जी जव सक्ती विभाग के राज्य मंत्री सी बल्देश शिंग गोलक जी प्रदेश के मुख्य सचिव स्यारके तिवाडी जी प्लिस महाने देशक से ओपे सिंग जी अपर मुख्य सचिव ग्रह से उनिय सवस्थी जी सभी प्रसासनिक अधिकारी गाण नमामी गंगे प्रयोजना के लिए योगदान देने वाले विभिन विभागों से जुड़े वे सभी अधिकारी और स्वेम सेवगण पत्रकार मित्रों 27 जनवरी से 31 जनवरी के बीच में पंच दिवसिय गंगा यात्रा उत्तरप्रदेश के दोनों छोर से प्रारम हो रही है उत्तरप्रदेश में जहां से गंगा उत्तरप्रदेश में प्रवेश करती है पहली यात्रा बिजनौर के पास से कानपूर और दूसरी यात्रा जहां से गंगा मया बिहार में प्रवेश करती है जन्पत बलिया के कानपूर्थ के लिए दूसरी यात्रा प्रारम्ब होगी, दोनों यात्राएं एक साथ प्रारम्ब होगी, और दोनों का समागम कानपूर में 31 जन्वरी को होगा. गंगा आस्ता की प्रतीक तो है ही, और सनातनकाल से हर भारत का नाकरित गंगा को बड़ी आस्ता के साथ अपनी प्रंप्रा और अपनी विरासत का हिस्सा मानता रहा है. गंगा जी के प्रती अपने नी उत्तर दहित्तों का निर्भन करने के लिए, 2014 में इस देश के सुस्षी प्रधानमंत्री आदमी नरेंद्र मोदी जी ने इस बात को बहुत ही स्वस्टता के साथ कहा था. जब वारानसी में लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए आये थे, उस समय उन्होंने एक बात कही थी, कि मैं तो मा गंगा क्या देश से हाया हूँ और मा गंगा के प्रती अपने इस अटूट आस्था को ब्यक्त करते हुए नमामि गंगे प्रियोजना को पुरे देश के अंदर लागू किया गया है। देश के जो पांच राज्ये हैं उत्राखंड, उत्तरब्रदेश, बिहार, जहारखंड और वेस्ट बंगाल इन पांच राज्यों से 25-25 किलोमेटर की यात्रा मा गंगा गंगोत्री से लेकर के गंगा सागर तक तै करती है। 25-25 किलोमेटर की सियात्रा में सरवाधिक दूरी उत्तरब्रदेश के अंदर 1025 किलोमेटर की दूरी मा गंगा तै करती है। तो स्वाभायो ग्रूप से सबसे बड़ी जिमेदारी उत्तरब्रदेश की बंती है। कि हम उत्तरब्रदेश के अंदर गंगा की अवेरलता और निरमलता के लिए कदम उठाएं। और हम सब अभारी हैं प्रधानमंत्री मोदी जी के जिनके कारण आज गंगा की निरमलता देखते भी बंती है। प्रियागराज कुम्ब की सफलता बेगर गंगा मैया की स्वच्छता के संभव नहीं हो सकती थी। और वह करके दिखाया। बिकत वर्स जब प्रियागराज कुम्ब में लगभग 25 करोड सरधालों ने गंगा और यमना के पवित्र संगम में स्नान करके दुनिया के सबसे बड़े सांस्कृतिक और अध्यात्मे कायोजन को एक नई उचाईयां दी। 25 करोड सरधालों ने सब ने गंगा की निर्मलता की सरहना की और वर्सों से जो लोगों के मन में एक्टीस होती थी। कि कास गंगा भी स्वच्च होती तो हम भी इसमें डुपकी लगा करके स्नान करते पूर्णे के भागिदार बनते। और कई दस्कों के बाद पहली बार यह उसर पिछले वर्स प्रियागराज कुम्भ के उसर पर उन करोणों सरधालों को प्रधानवंत्री मोदी जी के कारण नमामी गंगे प्रयोचना की सफलता के कारण प्राप्त हुआ है। मुझे याद है जब हम लोग बिगात वर्स प्रियागराज कुम्भ के आयोचन के कारेकरम को तै कर रहे थे। तो उस समय मुझे बताया गया कि कुछ विदेशी राष्टा धक्सों को भी हमें इस कारेकरम में आमंतित करना चाहिए। और कैसे आमंतित करना चाहिए तो मुझे 2013 के प्रियाग कुम्भ की याद थी। जब मौरिसस के ततकालीन प्रधानमंत्री प्रियागराज में कुम्भ के आउसर पर आये थे। लेकिन कुम्भ में जब गंगा की दुर्दसा को उन्होंने देखा को दोर से ही हाज जोड़ करके बड़ी तीखी टिपणी उन्होंने की थी कि क्या यही गंगा है। असनान नहीं किये थे। वापस हो गए। और उस घटना के कारण मैं भी स्वेमिस बात को लेकर सोचता था कि हम किसी भी देशी अतिति को आमंतित करें और वहाँ पर उस प्रकार का माहूल नहीं होगा तो क्या रहेगा। लेकर जब प्रवासी भारतिय दिवस के उसर पर मौरिसस के प्रधान मंत्री अपने भारी भरकम डेलिगेशन के साथ कासी पधारे थे। तो मैंने कासी में उन्हें अमंतित किया कि आप कासी आएं हैं। अच्छा होगा यहां से आप प्रियागराज आएं। और प्रियागराज में कौम्ब का आएउजन चला है, कौम्ब के आएउजन में मां गंगा का दर्षन करें, संगम में सनान करें, तो वे मेरी बात पे हसे थे लेकिन उन्हें मेरे अमंत्रन को स्विकार भी किया, वे प्रियागराज आएं। और प्रियागराज आने के बाद उन्होंने वहाँ पर गंगा की निर्मलता देखी और नकेवल मौरिसस के साथ 400 जो अप्रवासी भारतिय थे या भारतवनसी आये थे मौरिसस से उन सभी ने प्रियागराज कुम्ब में सनान भी किया बलकि वहाँ से जाने के बाद थैंक्स भ पताते वे प्रसंता है कि मांगा की किरपा से वे फिर से मौरिसस के अभी हाली में चुना हुए हैं और फिर से मौरिसस के प्रधानमंत्री भी बने हैं यानि ये अपने आप में एक नया चमतकार हम सब को देखने को मिलता है कि कैसे गंगा जी के इस पूरे अभ्यान में कित परिवर्तन देखने को मिला है आपने देखा होगा वरतमान में माग मेला प्रियागराज में चला है और जब भी माग मेला लगता था मैं पिछले तीन दसक से इस बात को सुनता था सादू संत सर्वालू कलपवासी हर एक विक इस बात पर नाराज़गी विक्त करता था कि नहीं है अभी हाली में विकत्मा प्रधानमंत्री जी कानपूर में आये थे हमारे लिए कानपूर नमामी गंगे प्रयोचना का सबसे क्रिटिकल पॉइंट था और कानपूर के बारे में कहा जाता था कि कानपूर में गंगा की सफलता यानि निर्मल गंगा की सफलता नमामी गंगे की सफलता गंगा जी की अविरलता और निर्मलता को बनाई रखने में सबसे बड़ी भुनिका का निर्मवन कर देगा कानपूर में अकेले सीसा मौव नाले में 14 करोड लीटर सिवर प्रति दिन गंगाजी में गिरता था 128 वर्सों से सिलसला चला रहा था और आज मैं जही बताते वे प्रसंता है कि नमामी गंगे पर्योशना के कारण समय बद ढंक से प्रदानमंतरी मौदी जी के निर्देशन में प्रदेश सरकार ने जो कारे किया आज एक वूद भी सिवर कानपूर में गंगाजी में नहीं बहरा है कानपूर में झाजमोव के बाद गंगाजी में एक भी जलिये जीव नहीं थे न मचली थी न अन्य जितने भी जलिय जीव होते थे सब मर चुके थे क्योंकि ट्रेनरीस का जितना भी क्रोमियम युक्त एफलियूंट गंगा में गिरता था उसके कारण सभी जलिय जीव नश्ट हो गए थे आज मुझे बताते विए प्रसंता है हमने इसको नियंतित किया अरज को प्रणाम है कि फिर से बड़ी-बड़ी मचलियां और जलिय जीव गंगा जी में फिर से देखने को मिलना है ये नमामि गंगे प्रयोचना का प्रणाम है गंगा के प्रती अपने उत्तर दहितों का निर्वहन करने और गंगा हमारी आस्तावी है तो गंगा हमारी अर्थ विवस्तावी है इस बात को ध्यान में रख करके इस गंगा यात्रा को प्रणामंत्री मोधी जी की पेड़ना से प्रदेश सरकार प्रारंब कर रही है आज उसके रथों का यहाँ पर उनके गंतव्यों की और भेजने की तैयारी किरे आयोजन यहाँ पर आयोजित किया गया है मैं आज किस आउसर पर आप सब का अभन करूँगा कि गंगा की प्रति, सासन, प्रसासन, आम जन्मानस, विभिन स्वेम से भी संगठन, स्वेम से भी समाजिक और विभिन प्रकार के धार्मिक संगठनों के साथ साथ जितने भी चाए वहाँ मीदिया से जुड़े वे बंदुगन हों या अन्या विभिन संगठनों से जुड़े वे हों, उन सब का भी वही दाहित्तों बनता है उत्तर भारत इसलिए दुनिया का सबसे उर्वरा भूमी के रूप में विक्सित हुआ है क्योंकि गंगा की पवित्र धारा उत्तर भारत से गुजरती है और देश के 40% भूभाग को गंगा वेसीन के कारण प्रयाप्त जलसंसाधन उपलब्द है गंगा और उसकी सहक नज्यों के कारण पूरा छेत्र अत्यंत ही उर्वरा बना है और यहाँ पर देश की एक बड़ी जनसंख्या निवास करके अपनी आजिविका को और अपने जीवन और जन्म दोनों को धन्य करने का कारे भी करती है आज इस यात्रा के लिए जो रत इस यात्रा में चलेंगे आज उन सभी का हम लोग यहाँ पर दोनों रतों को यहाँ से रवाना कर रहे हैं यह अपने गंतवे पर जाएंगे 27 को बिजनौर की ओर से मैं स्वेम जाऊंगा और हमारे राजप्रदेश की रजजपाल महोदिया बलिया से स्यात्रा का सुभारम्व करेंगी दोनों यात्राएं हमारे कानफूर में एक साथ वहाँ पर इनका समागम होगा हमने इस उसर पर बहुत सारे निकारिकरम प्रारम्व किये हैं खास तोर पर कल कानफूर में था कानफूर में हम लोगों ने इनिस्षे किया है कि गंगाजी के किनारे जो हमारे 1038 ग्राम पंचैते हैं और 21 नगर निकाये हैं इनमें किसी में भी हम लोग आने वाले समय में इस बात को तै कर रहे हैं कि जो खेती होगी जो वहाँ पर हम लोग बागवानी लगाएंगे जो वहाँ पर किसी भी प्रकार की खेती बाड़ी का कारे करेंगे विसुद रूप से और्गनिक होगा और इसके लिए कल गौ आधारित खेती का एक विसेश प्रसिक्षण का कारिकरम चंसे का राजात किर्शियम प्रोद्गी की विश्वविद्याले कानफुन में गुजरात के राज्यपाल आचारे देवबरजी के द्वारा वहाँ पर उस कारेकरम का सुभारंब किया गया और सभी 1038 गराम पंचायतों की प्रतिनिधी उस कारेकरम में सेभागी बने थे गंगा के तटवर्ती छेत्रों में कहीं गंगा तालाप का निर्मान कहीं कि गंगा मैदान का निर्मान कहीं पर गंगा पार्क का निर्मान और उत्तरवदेश सासन के हर विभाग की गजविधियां गराम पंचायतों में नगर निकायों में सच्छता के इस अभियान के साथ जुड़ती भी दिखाई देंगी और इस सब के बीच में कोडिनेशन का कार्य जल सक्ति विभाग के द्वारा ही यहां पर आयोजित होगा य गंगा के प्रती हम सब का दाहित्व है गंगा भारत की नदी संस्कृति की प्रतीक है गौमुक से गंगा सागर तक बहने वाली एक अज्रस धाड़ा है जो भारत की संस्कृति की इस सनातन संस्कृति का प्रतनिजित्व तो करती ही है लेकिन भारत की नदी संस्कृति जिसक को एक नए जीने की कला सिकाई है भारत की गंगा उसी पवित्र जीवन को जीने की कला को आगे वढ़ाने की एक पवित्र धारा है और उस धारा की प्रती हम सब का कुछ दाहितों बनता है उस दाहितों का निरुवान करने के लिए आज हम सब यहां पर पस्तित में हैं मैं इस पर मुझे इन दोनों रौथों को उनके गंतव्यों तक पहुंचाने के लिए रवाना करते हुए प्रसंता के नभूती हो रही है और मुझे विश्वास है कि 27 जनवरी से 31 जनवरी के बीच हमारी जो यात्रा गंगा यात्रा होगी गंगा यात्रा दोनों और से प्रदेश के दोनों छोर से प्रारंब होकर के कानपूर में दोनों का समागम होगा और हम सब प्रदेश के इस बड़े भूभाग में गंगा जी के प्रति अपने उत्तर दाहित्यों के प्रति आम नागरी को जागरू करके उसकी आस्था और प्रदेश की अर्थ बिवस्ता को भी एक पॉल्मानुप्राए तब शक्ति ही नमामी गंगे नमामी गंगे गंगे तब दर्शनात मुक्ति ही गंगा से बेटे का नाता हम आज निभाने आए है मा तेरे सेवा करने तजको शीश जुकाने आए है हर जंगे हर जंगे हर जंगे नमाम जंगे गंगा मां तेरी लेहर लेहर मम्ना की अमर कहानी है तो जही है तो अल्यानी तो दाही है तो रूठ ना जाना बच्चों से हम तुझे मनाने आए है मां तेरी सेवा करने तुझे को शिश जुकाने आए है मां तेरब तेरे जारे में तेरी सेवाथ है मान उता के नए भगीरत बन कर मोद जी आए नर्मलता के महिम चलाई धर धर खुश वाली आये इस नए भगीरत का हम सब आभार जताने आये है इस नए भगीरत का हम सब आभार जताने आये है मा तेरी सेवा करने तुझ को शीश जुकाने आये पर जता के नए तेर गांदे आये अभार जतानiacर का ही मा तेरी से नमां ननी है हर गंजे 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 हर गंज के लिए निरंतर काम किया सच्ष हुई गंडा योपी ने दुनिया भर मैं नाम किया पुल्कित हो गया प्रयाग पुल्कित हुआ प्रयाग देवगन पुन्य कमाने आए है पुल्कित हुआ प्रयाग देवगन पुन्य कमाने आए है ग्वा तेरी सेवा करने तुझको शेश जुताने आए है हर गंडे आए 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 हर गं कलगोत्री से तिर्थ राज काशी से गंगा साघर तक मा कहां चलबाट रहा है स्मेह भरा से अंदर तक मा तेरे चर्णों में मा तेरे चर्णों में शर्था के फूल चढ़ाने आए है मा तेरे चर्णों में शर्था के फूल चढ़ाने आए है मा तेरी सेवा करने तुझको शीश जुकाने आए है कि अमने कि था इस कि आपने करा जो एक पद इसा को आतरा रदार हमने मतुरा और आयोध्या में आस्था की गंगा वहती है रामकरश्न की कृपावना पर सलावस्ते रहती है हम उसी कृपा के तले प्रेम का दीफ जलाने आये है मात वनी जिवा करने तुझ को शीश जुगाने आये मात वनी जलाने आये है बहुत बहुत धन्यवाद अब आदरी मुक्वंत्री जी से निवेदन है कि अपने करकमलों दोरा दोनों रतों को जंडा दिखार करके रवाना करने की कृपा करें आदरी मुक्वंत्री जी रत के ड्राइबरों से निवेदन है करके आगे बढ़ाईए रत को धीरे धीरे करके आगे बढ़ाईएगा और रत पे जो लोग ऊपर खड़े हैं तोड़ा साउधानी पूर्बक आएंगे आराम आराम से रत को ले करके थोड़ा पीछे वाला रत रूख करके थोड़ा पीछे वाला रत रूख करके अराम आम से दूरी बना के बाम आम से लग पी जापनिक में भाम आराम आराम ऱλλा restrict प्सक्रा रत vocal करके इ« है लुट बहुत धन्यवाद मानिम्क मिंतर जी बहुत धन्यवाद है आप सब का भी बहुत धन्यवाद हमारे मीडिया के मित्रों का बहुत धन्यवाद और सभी मित्र गंड यहां पर पस्तिते हैं सभी कारिकरता हो का धन्यवाद अधिकरी गनों का धन्यवाद बहुत बहुत दन्यवाद subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel